दोस्तों, आज की वीडियो में हम भारत की पहली प्राइवेट सैटेलाइट लॉन्चिंग के बारे में बात करेंगे। भारत का पहला प्राइवेट रॉकेट Vikram-S 18 नवंबर 2022 को श्रीहरिकोटा में सतीश धवन स्पेस सेंटर से सुबह ग्यारह बजकर तीस मिनट पर लॉन्च किया गया। सिंगल स्टेज वाले इस रॉकेट को Indian startup Skyroot Aerospace ने बनाया है। ये एक तरह का डेमोन्स्ट्रेशन मिशन था जिसमें तीन पेलोड को साथ ले जाया गया। रॉकेट ने पाँच मिनट से भी कम के फ्लाइट टाइम में नवासी पॉइंट पाँच किलोमीटर के पीक एल्टीट्यूड को अचीव किया, फिर समुद्र में स्प्लैश डाउन हुआ। कमर्शियल स्पेस एक्सप्लोरेशन को प्रमोट करने वाली भारत की नोडल एजेंसी इन स्पेस ने Vikram-S सब ऑर्बिटल व्हीकल को लॉन्च करने की मंजूरी दी है। इस मिशन का नाम प्रारंभ है। कंपनी का दावा है कि विक्रम सीरीज के रॉकेट सैटेलाइट लॉन्चिंग को कैब बुक करने जितना आसान कर देंगे। इतना ही नहीं, विक्रम सीरीज के रॉकेट पेलोड सेगमेंट में सबसे कम लागत वाले रॉकेट होंगे। दोस्तों, आइए ये भी जान लेते हैं कि कैसा है Vikram-S rocket. Vikram-S rocket केवल 8 मीटर लंबा सिंगल स्टेज स्पिन स्टेबलाइज्ड सॉलिड प्रोपेलेंट rocket है। इसका वजन 546 किलो और डायमीटर 1.24 फीट है। इसमें 4 स्पिन थ्रस्टर्स लगे हैं। ये कलाम 80 प्रोपल्शन सिस्टम से पावर्ड है, जिनकी टेस्टिंग 15 मार्च 2022 को नागपुर की सोलर इंडस्ट्रीज में की गई थी। इसकी पेलोड कैपेसिटी तिरासी किलो को 100 किलोमीटर ऊंचाई तक ले जाने की है। इस रॉकेट को कंपोजिट मटेरियल से बनाया गया है। फ्लाइट के दौरान स्पिन स्टेबिलिटी के लिए इसे थ्री डी प्रिंटेड इंजन से लैस किया गया है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।